हलो फ्रेंड्स सिंपल होम गार्डनिंग चैनल पर आपका स्वागत है दोस्तों कुदुरत ने इस संसार में लाखो पौधे बनाए हैं उन में से कुछ पौधे अपने फैदेमन गुन तो कुछ पौधे अपने आकार यानि बनावट तो कुछ पौधे अपने खुपसूरती और खुस्बु की वज़स से इस संसार को स्वस्त सुंदर और स्वक्ष बनाने में खुपसूरत बनाने में अपना महत्पुन योगदान कर रहे हैं तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में आपको एक ऐसे ही पौधे के बारे में बताने वाला हूं तो दोस्तों अभी तक आपने मेरे यूटूब चैनल सिंपल होम गार्णिंग को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं ऐसे ही उच्फिल वीडियो के लिए दोस्तों इस संसार में अधिकतर पौधे या तो कटिंग से लगाया जाते हैं यानि उसकी कलम लगाई जाती है या तो वे बीट से उगाया जाते हैं लेकिन यह जो पौधा जिसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूं या ना तो कटिंग से लगाया जाता है और नहीं ब दोस्तों इसके नाम से ही पता चलता है कि इसमें एक से हजारों पोधे कैसे बन जाते हैं यह एक सेकुलेंट प्लांट है सेकुलेंट प्रजाती का ही प्लांट है दोस्तों इसके हर पत्ते पर आपको दीपक के समान यानि दिये के समान सैकुल पोधे मिल जाएंगे या एक बह होते ही रोचक बहुत ही अजीबो गरीब सेकुलेंट प्लांट होते हैं जैसा कि आप देख पा रहे हैं इसके हर पत्ते पर आपको छोटे-छोटे बेबी प्लांट नजर आ जाएंगे या एक प्लांट है जो कि आप देख पा रहे हैं इसकी अगर केर की बात की जाए तो सबस सेकुलेंट फैमिली के जो भी पौधे होते हैं उन्हें कम पानी की जिवरत होती है इसकी अगर प्रोपोगेशन की बात की जाया तो दोस्तों इसके जब बेबी प्लांट मैच्योर हो जाते हैं और वो जब नीचे गिर जाते हैं गमले में या किसी जमीन में आप लगाएं हैं जब वो नीचे गिर जाते हैं और मिट्टी की संपर्क में जैसे ही आते हैं वो फिर से नए पोधे बन जाते हैं अपना रूट्स निकालने लगते हैं जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये एक छोटा बेबी प्लांट इसमें काफी अच्छी तरह से रूट्स डेबलफ हुए जाते हैं거든 mother of thousand एक एक ऐसे प्लांट होते हैं जिसे आपने सिर्फ एक बार अपने गाडेन में सामिल कर लिया तो आपके गाडेन में ये हमेशा बने रहेंगे कभी खतम नहीं होंगे दोस्तों अगर इसकी सनलाइट के बात की जाए तो हमेशा ही इसे आप फूल सनलाइट में रखें इसे आप इंडारेक्ट सनलाइट भी दे सकते हैं उसमें भी ये सर्वाइब कर जाएंगे यहां तक कि ये गर्मी की फूल सनलाइट में भी अच्छे से रह दे कभी भी अपने इस प्लांट में ज्यादा पानी न दे उपर की मिट्टी आपको लगभग एक से डेड़ इंच अगर सूखी लगे तो उसे चेक करने के बाद ही आप इसे अच्छी तरह से वाटरिंग करें इस पोधे को आप इंडारेक्ट सनलाइट में भी रख सकते है उसे भी अच्छी तरह से सर्वाइब कर जाते हैं दोस्तों ये एक लो मेंटरिंट में बहुत ही अच्छा सेकुलेंट प्लांट माना जाता है जिसकी केर बहुत ही कम होती है बहुत ही कम केर में आपके गाडेन की सोभा को ये बढ़ा सकता है तो दोस्तों आप भी अगर हमारे चैनल सिंपल होम गाडनिंग को सब्सक्राइब जरूर करें क्योंकि मैं अपने चैनल पर ऐसे ही वीडियो लेकर आता रहता हूं थैंक्यू दोस्तों